हेलो जी, तो कैसे हो आप सब? आप सब ठीक? मैं भी ठीक। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। आई होप आपको ये पैंट मतलब प्लाजो या सलवार कुछ भी कह सकते हैं। तो ये कपड़े में जब मैं कटिंग करने लगी तो मैंने देखा इसमें तो बहुत सारा डिफेक्ट है नीचे। अब लोग काम बढ़ गया तो काम बढ़ गया तो मैंने सोचा यहाँ प्लेट वाली सलवार बनाई जाती है। तो ये जो पट्टी है इसे मैं उधेड़ लूँगी और यहाँ लगा दूँगी। तो इसे दो इंच ऊपर की तरफ मैंने कटिंग करी है, जहाँ से हमारा डिफेक्ट है तो डिफेक्ट पे ही ये आ जाएगा। अगर मैं सारा कपड़ा निकाल दूँ तो लेंथ छोटी हो जाएगी, क्योंकि जिस महारानी की पैंट है उसकी लेंथ इतनी छोटी नहीं है, वो अच्छी खासी पाँच फुट चार इंच है। तो उसकी कम से कम मुझे थर्टी सेवन इंच की सलवार तो रेडी करनी ही पड़ेगी। तो ये मैंने नीचे से ऊपर से सारा सेवनटीन इंच लेके और दो इंच बाहर निकाल के हमने ये क्रोच एरिया ले लिया है और शेप पट्टी की हेल्प से मैंने इसकी कटिंग कर ली है। कटिंग करने के बाद मैं इसमें लगाने वाली हूँ बेल्ट, क्योंकि ये कपड़ा कम पड़ गया है। तो बेल्ट में मैंने छः इंच की काटी है और पच्चीस इंच इसकी डबल में ले ली है लेंथ। और ये हमने लास्टिक भी लगा ली, हमने चुन्नट भी लगा ली। और सॉरी मैं इसकी वीडियो नहीं बना पाई, मैं भूल जाती हूँ वीडियो बनाना और मुझे बाद में याद आया मुझे वीडियो भी बनानी है। तो उसके बाद हमने इसमें क्या करना है, हमने जैसे पूरी उसको ज्वाइन कर लिया है प्लाजो को, प्लाजो का सेंटर करके हमें यहाँ से प्लेट्स लगानी है। तो हमें दो इंच एक्स्ट्रा बाहर की तरफ रखना है और फिर उसके अंदर हमने दो इंच के बाद हमें ये अपने पोचे का निशान लगाना है। तो मैंने लगाया साढ़े छः, साढ़े छः के बाद अब ये जो भी है हमें ये दो प्लेट्स के अंदर कवर करना है ये कपड़ा। तो हमारी जो भी है आठ इंच का ये कपड़ा है तो चार चार इंच की हमारी उसमें एक इंच गैपिंग देके हम दो प्लेट्स लगाएंगे और दो प्लेट्स का सेंटर करके हमें वो आपस में उसकी सिलाई लगा के और फिर ऊपर से हमने हाफ इंच सीधी तरफ फोल्ड कर देना है, क्योंकि इसके ऊपर से हमारी पट्टी आएगी तो हमें नीचे का मोड़ने का झंझट नहीं रहेगा। इसे हम ऊपर राइट साइड की तरफ मोड़ लेंगे पूरी को और फिर ये पट्टी का सेंटर करेंगे, प्लाजो का सेंटर करेंगे और सेंटर से ही हम इस पट्टी को लगाएंगे, जिससे कि हमारे इसमें बिल्कुल भी फिनिशिंग के साथ बन जाए। आप मेरे थोड़ी बहुत अगर गलतियां हो जाती हैं बोलने में, क्योंकि आदत नहीं है ना, पहली बार बोल रही हूँ, पहली बार तो क्या अब तो बहुत बार हो गया, बट कोई बात नहीं। तो अभी हम इसकी साइड से सिलाई लगाएंगे और फिर हम इसे ऊपर से सिलाई नहीं लगाएंगे, हम पूरा नीचे से अच्छे से पहले नीचे से ही जॉइंट करेंगे, क्योंकि ऐसे बीच बीच में से उठा के करेंगे तो फिनिशिंग ख़राब हो जाएगी। और हमें नीचे वाले पार्ट को ऊपर बिल्कुल भी शो नहीं होने देना, उसको थोड़ा सा अंदर करके सिलाई लगानी है। और फिर यहाँ से साइड की ऊपर सिलाई लगा के पट्टी के ऊपर से सिलाई लगा देंगे। और जो बिगनर्स हैं वो प्लीज़ इसको प्रेस करके फिर सिलाई लगाना। तो अभी हमने इसको थोड़े से थपड़े थुपड़ू दे के कपड़े को स्ट्रेट करके, ताकि बीच में से कहीं से भी उठे ना। तो बस इसको सिलाई लगाते जाएंगे फिनिशिंग के साथ। और ये वाला हमारा पोंचा रेडी है।
अब हम इसका सेंटर करके अपने पोंचे का निशान लगा लेंगे कि कितना हमें रखना है। आप फिनिशिंग देख सकते हो, यहाँ पे दो बेल्ट भी आपको शो हुई। अब ये इसका हमने सेंटर करा और दोनों पोंचे का एक साथ निशान लगा लेंगे। तो साढ़े छः इंच का निशान लगा के और हमें आसन की साइड से जॉइंट कर देना है। जैसे हम सलवार पे लगाते हैं ना, सलवार का पोंचा रखते हैं और उसको थोड़ा सा वी शेप में दे देते हैं, तो उसी तरीके से हमने आसन तक लगा लेना है। हमने अपने मार्जिन को, जो आसन का मार्जिन है वहाँ से कवर करके और सिलाई लगा देंगे। और यहाँ पर पोंचे पर हम डबल सिलाई लगा के ये हमारी सलवार रेडी है। तो कैसी लगी आपको ये रेडी होने के बाद? ये दो प्लेट्स की है और ऐसे में सिंगल प्लेट की भी बनती है।
जो हैवी हैं उनके लिए आप डबल प्लेट वाली बनाएं और नहीं तो आप सिंगल प्लेट की बनाएंगे। और अगर आपको सिंगल प्लेट वाली सलवार भी देखनी है या प्लाजो देखना है तो उसके लिए कमेंट्स करें। एंड बाय, टेक केयर, फिर मिलते हैं।